Drishti ias के इन न्यूज़ प्रोग्राम में आपका स्वागत है और आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वह है Hybrid उग्रवादी सुरक्षा बलों के लिए नई चुनौती। तो Hybrid उग्रवादी एक नया टर्म हमें सुनने को मिल रहा है, तो यह क्या है, इस टर्म का मतलब क्या है, Hybrid उग्रवादी क्या होते हैं, ये सभी सुरक्षा बलों के लिए किस तरह से चुनौतियां बन रहे हैं, तो आज के इस पूरे टॉपिक में हम इन सभी बातों को कवर करेंगे। तो आज की न्यूज़ देखते हैं। न्यूज़ है hybrid militants a new challenge for security forces in Kashmir, यानी कश्मीर के क्षेत्र में सुरक्षा बलों के लिए किस तरह की घटनाएं सामने आ रही हैं और जो घटनाएं करने वाले लोग हैं उन लोगों को Hybrid उग्रवादी कहा गया है। तो ये एक टर्म इसका इस्तेमाल किया गया है इस टॉपिक में, इस डिस्कशन में आज के हम इसको विस्तार से समझेंगे। Hybrid उग्रवादी की जो परिकल्पना है या फिर जो इसकी परिभाषा है उसमें किन लोगों को शामिल किया गया है, क्या इनकी कार्यशैली है, इन सभी बातों पर आज हम ध्यान देंगे। तो न्यूज़ क्या है, न्यूज़ के बारे में थोड़ा सा जानकारी अभी और लेंगे। Hybrid उग्रवादी क्या हैं, किसे कहा गया है, इनकी गतिविधियां क्या हैं, किस तरीके से ये लोग काम को अपने अंजाम देते हैं, और इस पूरे इस टर्म में Hybrid उग्रवादी, आतंकवादी या फिर अन्य तरह की जो भी शब्दावलियां हैं उनको आज हम समझेंगे कि उनमें क्या अंतर है या क्या समानताएं हैं। ये किस तरीके से सरकार के सामने, भारत की सुरक्षा के सामने चुनौती बन रहे हैं, इसके बारे में भी जानना जरूरी होगा और इसके अलावा क्या किया जा सकता है इसकी बात करेंगे और एक सवाल को शामिल करेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वह जीएस पेपर 3 से संबंधित है। तो इसके जो सब टॉपिक्स हैं उनको भी एक बार देख लेते हैं, उनको समझना बेहद ज़रूरी है क्योंकि सीधे सीधे प्रश्न 3 या 4 प्रश्न अक्सर जीएस पेपर 3 के अंतर्गत मेंस के सिलेबस में अक्सर पूछे जाते हैं। तो जैसे कि एक टॉपिक है इसका सब टॉपिक विकास और फैलते उग्रवाद के बीच संबंध। इसके अलावा आंतरिक सुरक्षा के लिए चुनौती उत्पन्न करने वाले शासन विरोधी तत्वों की भूमिका और सीमावर्ती क्षेत्रों में सुरक्षा चुनौतियां। तो इस न्यूज़ से आप समझ पा रहे होंगे कि सीमावर्ती चूंकि क्षेत्र है ही, शासन की स्थितियों में किस तरीके से ये जो नए तत्व हैं ये चुनौतियां पैदा करते हैं और साथ ही डेवलपमेंट से इनका किस तरीके से संबंध है और उग्रवाद क्यों बढ़ रहा है, ये सारे इसमें आज के टॉपिक में हम शामिल करेंगे। तो जो न्यूज़ है उसके मुताबिक इस बात को आप समझिए कि कुछ समय पहले जम्मू कश्मीर की जो पुलिस है उन्होंने क्षेत्र को आतंकवादी मुक्त घोषित किया था, लेकिन उसके बावजूद कई सारे लोगों पर, जो पुलिसकर्मी हैं या अन्य लोग हैं, उन पर लगातार हमलों की घटनाएं सुनने को मिलती रहीं। उसके बावजूद जो इस तरह की स्थितियां थीं वो बिगड़ती गईं। हालांकि पुलिस ने जो कहा है या अधिकारियों ने कहा है, उन्होंने इस तरह की घटनाओं के पीछे Hybrid आतंकवादियों को जिम्मेदार माना है। कुछ उदाहरण हैं हमारे सामने, कुछ घटनाओं के जरिए हम समझ सकते हैं कि इनकी जो स्थितियां हैं या इनके जो कृत्य हैं कितने खतरनाक हैं। जैसे कि इन्होंने जम्मू कश्मीर के पुलवामा ज़िले में एक विशेष पुलिस अधिकारी, उनकी पत्नी और उनकी बेटी की हत्या कर दी। इसके अलावा जम्मू कश्मीर के जो सीआईडी, पुलिस की सीआईडी विंग होती है, उसके भी जो स्पेशल अधिकारी थे परवेज अहमद डार, उनकी हत्या कर दी गई। एक दुकानदार की हत्या कर दी गई उमर खालिद नाम के, उनको उनके दुकान से बाहर ला करके पिस्टल से शूट कर दिया गया। या फिर एक जो पुलिसकर्मी थे वो अपनी ऑन ड्यूटी नहीं थे, उनको आकर के पीछे से गोलियां मार दी गई। तो ऐसी घटनाएं जो अचानक से निकल करके सामने आती हैं वे एक नई तरह की गंभीर समस्या की ओर इशारा करती हैं। तो आज का हमारा टॉपिक इसी पर बेस्ड है। बात करते हैं हम Hybrid उग्रवादी की, यानी Hybrid Militants क्या होते हैं। तो कश्मीर में सुरक्षा बलों को उग्रवाद के मोर्चे पर एक नई चुनौती देखने को मिल रही है, जिसे उन्होंने Hybrid उग्रवादी या Hybrid militant कहा है। इनकी जो खास बात है वह यह है कि ये जो लोग हैं, जो समूह है, इसमें शामिल जो व्यक्ति हैं, वे किसी भी तरह से उग्रवादियों की सूची में शामिल नहीं हैं। जो स्पेशल पुलिस है या फिर जो अधिकारी हैं, उनके पास एक सूची होती है उग्रवादी समूहों की, तो इनका उसमें नाम नहीं है। अभी हम आगे समझेंगे कि उनका नाम क्यों नहीं है उसमें। तो आतंकवादी हमलों को अंजाम देने के लिए ये लोग कट्टरपंथी विचारधारा से जुड़े हुए हैं, extremist विचारधारा कि किस तरीके से इनको हमला करना ही करना है, एक तरीके से बहुत ज़्यादा अपने दिमाग को, अपनी इच्छा शक्ति को मजबूत किए हुए, और आतंकवादी गतिविधियों को करने के बाद ये सामान्य जीवन में वापस चले जाते हैं। तो ये जो लास्ट वाला पॉइंट है ये सबसे ज़्यादा चुनौती भरा है इस पूरे घटनाक्रम के लिए, कि ऐसे लोग जो निकल करके आते हैं, हमला करते हैं और सामान्य जीवन में चले जाते हैं, इसका क्या अर्थ है समझते हैं। तो अभी हम इनके उद्देश्य को अगर समझें तो इनका उद्देश्य है जनता के बीच में डर फैलाना, कि लोगों के बीच में एक भय का माहौल बना रहे। इसके अलावा ऐसे व्यवसायों और सामाजिक गतिविधियों को रोकना जो आतंकवादियों और उनके इकोसिस्टम को लक्षित करते हैं, यानी ऐसे आंदोलन जिसमें आतंकवाद के खिलाफ बात की जा रही हो, ऐसे कुछ लोग, ऐसे बिजनेसेस, ऐसे पॉलिटिकल लीडर्स या ऐसे अन्य व्यक्ति जो इनके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं, आतंकवाद को रोकने की बात करते हैं, तो ये सभी इनके लिए टारगेट्स होते हैं। ये एक बहुत ही चैलेंजिंग सिचुएशन है हमारी इंटरनल सिक्योरिटी के लिए, खासकर सीमावर्ती क्षेत्रों के लिए भी। तो अब अगर हम इनकी गतिविधियों की बात करें तो इनकी जो गतिविधि में सबसे मेन काम है वह है सॉफ्ट टारगेट्स को हमला करना। यानी सॉफ्ट टारगेट का मतलब हुआ ऐसे सामान्य लोग जो इनका विरोध कम कर पाएँ या ना कर पाएँ। कोई महिला हो सकती है, कोई बच्चे हो सकते हैं, कोई ऐसे पॉलिटिकल लीडर्स जिनको पुलिस की या अतिरिक्त सिक्योरिटी ना मिली हो, या अन्य कोई व्यक्ति जो सामान्य तरीके से जा रहा हो, उसको ये लोग टारगेट बना करके हमला करते हैं। और जो हमला करते हैं उसके लिए पिस्टल जैसे छोटे हथियारों का उपयोग करते हैं। इनकी जो कार्यशैली में सबसे एक जो महत्वपूर्ण तरीका है वह यह है कि इनको जब भी कोई टास्क दिया जाता है इनके ऑपरेटर्स के द्वारा, जो लोग इनको इस काम के लिए हायर करते हैं, तो उस टास्क को करने के बाद ये लोग वापस से अपने सामान्य कार्यों में लग जाते हैं। जैसे डेली बेसिस पर अगर कोई जॉब कर रहा है कोई व्यक्ति या किसी अन्य कार्य में लगा हुआ है, इस तरह का कोई भी कार्य सामान्य स्थितियों में कोई दुकान चला रहा है, तो इसके बारे में जान पाना बहुत मुश्किल होता है कि पता चला बगल वाले घर में ही एक ऐसा व्यक्ति छुपा हुआ है जो अगले दिन निकल करके इस तरह की गतिविधियों में शामिल होगा और फिर से अपने दैनिक कार्यों में लग जाएगा। अगले किसी सूचना आने तक या अगले किसी प्लान की सिचुएशन तक हो सकता है अगले 6 महीने तक भी ना बोले, अगले साल भर तक भी कोई प्रतिक्रिया ना दे। तो ऐसे में इसको ट्रैक करने की एक बहुत बड़ी चैलेंजिंग सिचुएशन बन जाती है। इनका टारगेट निहत्थे लोगों को निशाना बनाना जिनके पास हथियार ना हो, जो इनका विरोध ना कर सके। पूर्व सुनियोजित तरीके से कार्य करना, यानी हम ये नहीं कह सकते कि रैंडम तरीके से इन्होंने किसी भी व्यक्ति को शूट कर दिया या फिर क्या, एक पूर्व पूरी तरह से प्लानिंग होती है इनकी। ऐसे व्यक्तियों को टारगेट करना कि वो डेली बेसिस पर उनकी क्या घटनाएं हैं, उनका क्या मूवमेंट है, उनके डेली जो उनकी दिनचर्या है उसमें इस समय को भांपना कि किस समय उनके ऊपर हमला करना इनके लिए सबसे ज़्यादा सही रहेगा। तो ऐसा एक तरीका बहुत ही खतरनाक तरीके से सभी लोगों को नुकसान पहुंचाना, या फिर इनका जो नेक्सस है उसमें इनको इस बात से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कितने लोगों को इन्होंने मार दिया। इनका केवल कार्य है कि एक तरीके से हम कहते हैं ना कि भाड़े में किसी का, भाड़े के किसी व्यक्ति को लेकर के कत्ल करवा देना, या पैसे दे करके या लालच दे करके या डरा धमका करके किसी का कत्ल किसी अन्य व्यक्ति के जरिए करवा देना। तो वही कहा गया है कि भाड़े की शूटर की तरीके इनका व्यवहार देखने को मिलता है। इस कारण से जो सिचुएशन है बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग होती जा रही है। तो Hybrid जो उग्रवादी है उनकी बात यह है। अब हम कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियों की बात करते हैं। जैसे अभी हमने बात की Hybrid उग्रवादी की, यानी ऐसे लोग जो छुप करके हमला करते हैं, सामान्य जीवन में लौट जाते हैं। तो ये तो हुई Hybrid, जिसको Hybrid कहा गया है, एक तरीके से मिक्स उग्रवादी, सामान्य व्यक्ति भी और उग्रवादी भी। ये हुई एक Hybrid उग्रवादी की बात। इसके अलावा हम बहुत सारी शब्दावलियाँ सुनते हैं, जैसे चरमपंथ या उग्रवादी या आतंकवादी या मिलिशिया या स्लीपर सेल। तो इन सब में हमें सामान्यतः लगता है कि सभी शब्द एक दूसरे के स्थान पर उपयोग किए जा सकते हैं। अक्सर ऐसा हमें देखने को भी मिल जाता है कि कोई शब्द आतंकवादी, उग्रवादी एक ही जैसा लगता है सुनने में, लेकिन दरअसल इनके बीच में कुछ टेक्निकल अंतर है जिसको समझना आपके लिए ज़रूरी है। तो टेक्निकल अंतर क्या है समझते हैं।
देखिए, जो चरमपंथी शब्द है इसका मतलब हुआ किसी भी विचारधारा को एकदम एक्सट्रीम तरीके से मानना। विचारधारा का मतलब हम कह सकते हैं कि एक व्यक्ति है जो वामपंथ की तरफ है, यानी कि उसका जो रुझान है वह नए नए तरीकों में, नए नए प्रयोगों में या आलोचना करने में सबसे ज़्यादा है। वहीं एक दूसरा व्यक्ति है जो दक्षिणपंथी है। दक्षिणपंथी का अर्थ हुआ एक रूढ़िवादी विचारधारा को मानने वाले। सामान्य स्थिति तो ये होनी चाहिए कि पॉइंट ए और पॉइंट बी में एक बीच की स्थिति जो कोई मानेगा, इसके जितना नज़दीक होगा वो उतना बेहतर व्यक्ति, तर्कशील व्यक्ति, विवेकशील व्यक्ति माना जाएगा। वहीं कुछ लोग ऐसे होंगे जो यहाँ होंगे या कुछ लोग यहाँ होंगे, तो जो लोग extremist होते हैं वो उसके सबसे अंतिम पॉइंट पर होते हैं। इसको आसान भाषा में समझते हैं। जैसे मान लीजिए सरकार ने कोई योजना शुरू की या सरकार ने कोई कार्य किया, तो जाहिर सी बात है कि सरकार के द्वारा किए गए, एक सरकार की जितना टाइमिंग है या ड्यूरेशन है, उसका समयकाल है, उसके दौरान किए गए उसके जो भी कार्य हैं उनकी एक धड़ा होगा जो आलोचना करेगा, या किसी को जो लाभ नहीं मिल पाया वे आलोचना करेंगे, जाहिर सी बात है। एक धड़ा ऐसा होगा जो उनका समर्थन करेगा। लेकिन अगर कोई व्यक्ति विरोध कर रहा है केवल विरोध करने के लिए, तो हम उसको कहेंगे कि एक्सट्रीम लेवल पर जाता हुआ दिख रहा है। वहीं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अंधभक्त टाइप के होते हैं कि सरकार कितना भी गलत कार्य करे या कितना भी सरकार के कार्य जनता के हित में ना दिखाई दें, उसके बावजूद ऐसे कार्यों की भी सराहना करना, वो हम कहते हैं कि ये भी एक तरह का extremist है। तो extremist विचारधारा अपने आप में कट्टरपंथ को जन्म देती है। तो कट्टरपंथ का मतलब हुआ किसी भी अपने विश्वास को लेकर के, अपने मत को लेकर के एकदम दृढ़ रहना, बीच की स्थितियों को ना समझ पाना। यानी होना ये चाहिए कि सरकार के जो अच्छे कार्य हैं, अगर जो काम अच्छा है हमें उसकी तारीफ करनी चाहिए, जिस काम में कोई खामी है उसका हमें खुलकर तर्कशील तरीके से विरोध करना चाहिए। तो ये दोनों पक्षों में एक संतुलन बनाना एक ज़रूरी होता है। लेकिन इन स्थितियों में जो व्यक्ति कट्टरपंथ की तरफ होते हैं उसके बाद की स्थितियां ही ऐसे कार्यों में उग्रवाद या आतंकवाद की तरफ जाती हुई दिखती हैं। तो हम कह सकते हैं कि उग्रवादी व्यक्ति या फिर आतंकवादी व्यक्ति कट्टरपंथी विचारधारा से प्रभावित होता है। अब यहाँ उग्रवाद और आतंकवाद में भी जो अंतर है उसको समझते हैं। देखिए, उग्रवाद का मतलब हुआ, उग्रवाद और आतंकवाद में दरअसल कुछ समानताएं हैं और कुछ अंतर है। उग्रवादी या आतंकवादी दोनों का एक लक्ष्य होता है। उस लक्ष्य में हम कह सकते हैं कि उसकी सामाजिक, राजनीतिक या कोई धार्मिक विचारधारा के प्रति उसका रुझान होता है। लेकिन जो अंतर है वह अंतर यहाँ पर आता है कि इन दोनों की कार्यशैलियों में एक बड़ा फर्क दिखाई देता है। जहाँ एक आतंकवादी व्यक्ति का केवल उद्देश्य हिंसा के माध्यम से, किसी की हत्या के माध्यम से, नागरिकों की हत्या के माध्यम से अपना कार्य करवाना। आतंकवादी संगठनों की अगर हम कार्यशैली की बात करें तो आतंकवादी संगठनों के कार्यों में किसी का अपहरण कर लेना, किसी बौद्धिक व्यक्ति का या किसी पहुंचे हुए या किसी प्रसिद्ध व्यक्ति का अपहरण करना, उसके आधार पर फिरौती मांगना, बड़े स्तर पर हत्या करना, ये सभी आतंकवादी गतिविधियों में शामिल है। जबकि जो उग्रवादी गतिविधियां हैं उसमें सामान्यतः हम कह सकते हैं कि ऐसी हिंसा शामिल हो सकती है जो शारीरिक हो, लेकिन सामान्य स्थितियों में इनका जो मुख्य फोकस रहता है वह होता है मानसिक रूप से हिंसा फैलाना, यानी अपनी विचारधारा को प्रमोट करना, लोगों को किसी सरकार या किसी क्रांतिकारी आंदोलन की दिशा में प्रेरित करना। तो उनके कार्यशैली में यहाँ पर अंतर दिखता है। अब इसी से संबंधित कुछ शब्द हैं जैसे मिलिशिया, स्लीपर सेल और Hybrid उग्रवादी। तो मिलिशिया जो शब्द है इसका मतलब हुआ कि कुछ ऐसे व्यक्ति जिनके पास आर्मी की ट्रेनिंग तो है, यानी मिलिट्री शब्द से निकला है मिलिशिया, यानी मिलिट्री की ट्रेनिंग है उनके पास, लेकिन वो आधिकारिक तौर पर आर्मी के पर्सनल या आर्मी के व्यक्ति, सेना के व्यक्ति नहीं है। तो ट्रेनिंग हो जाने से ये व्यक्ति काफ़ी खतरनाक हो जाते हैं। हथियार चलाने की ट्रेनिंग, सभी तरह के अन्य ट्रेनिंग या अन्य तरह की गतिविधियों में ये लोग शामिल हो सकते हैं और खुफिया तरीके से ऐसे ऑपरेशंस को अंजाम दे सकते हैं। जो स्लीपर सेल की बात है तो स्लीपर सेल भी दरअसल एक तरह से Hybrid उग्रवादी या जिसे ही अंशकालिक उग्रवादी कहा गया है, इसी का एक रूप है। स्लीपर सेल का मतलब हुआ कि कुछ समय तक अपने कार्यों के प्रति ये लोग इनएक्टिवेट रहे, अगला जैसे ही इनके पास टारगेट मिला उस टारगेट को उन्होंने पूरा किया और फिर से अंडर कवर तरीके से अपनी गतिविधियों को अंजाम देने लगे, जिससे खुफिया एजेंसियां या अन्य तरह की एजेंसियां इन तक ना पहुंच सके। तो ये इस पूरी शब्दावलियों का कुछ कुछ अंतर है और इनमें कुछ समानता है। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पर चैलेंजेस क्या क्या हैं। तो सबसे बड़ा चैलेंज जो है वह है Hybrid उग्रवादियों के संदर्भ में इनको ट्रैक करना बहुत मुश्किल है कि जो व्यक्ति हमला करके गया वह कहाँ गया या वह कहाँ से आया था। चूँकि वह समाज का ही एक हिस्सा बन जाता है, ऐसे में उसको डिटेक्ट कर पाना या नोटिस कर पाना मुश्किल होता है। एक अलग जो समस्या है वह है आतंकवादी फंडिंग की, यानी किसी भी ऐसा व्यक्ति या कोई भी ऐसा व्यक्ति जो इस तरह की गतिविधियों में जुड़ा है तो जाहिर सी बात है कि कट्टरपंथी विचारधारा होने के साथ साथ उसको कुछ लालच या फिर किसी तरह का भय भी दिया जाता है। तो ऐसे में फंडिंग, आतंकवादियों को जो फंडिंग की जाती है उसके माध्यम से इन लोगों तक एक मोटी रकम पहुंचती है, जिसके आधार पर ही ये लोग हत्या करने या ऐसी गतिविधियों से जुड़ना पसंद करते हैं। कट्टरपंथी विचारधारा भी एक समस्या है। अभी हमने विचारधारा का जिक्र किया तो एक संतुलन ना होना विचारधारा में, तर्कशीलता ना होना अपने आप में एक बड़ी चुनौती अक्सर बन जाती है, जिसकी वजह से एक सामान्य बुद्धि के व्यक्ति को बहलाना भटकाना बहुत ही आसान होता है उन लोगों के लिए जो ऐसी गतिविधियों या आतंकवादी गतिविधियों से जुड़ते हैं या इनको करवाते हैं। सीमा पार से आतंकवाद को समर्थन मिलना भी एक बड़ी चैलेंज है, खासकर भारत के लिए जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में। अभी इस घटना के पीछे भी कहा ही गया है कि शायद पाकिस्तान की जो खुफिया एजेंसी ISI है उसका हाथ हो सकता है।
तो ऐसे में इसको भी टैकल करना हमारी जो संस्थाएं हैं, सुरक्षा संस्थाएं, उनके लिए एक कठिन कार्य हो जाता है। अब बात करें कि क्या किया जा सकता है, तो सबसे बड़ी बात यह है कि इस तरह की जो भी घटनाएं हो रही हैं उनको मॉनिटर किया जाए, उनको ट्रैक किया जाए और ऐसी निगरानी तंत्र विकसित किए जाएं जिसके जरिए हम यह पता लगा सकें कि ये लोग कहाँ से निकल करके आते हैं। हालांकि अधिकारियों का कहना है कि वे लोग इस दिशा में प्रयास कर रहे हैं। तो ऐसे समूहों की पहचान और निगरानी किया जाना जरूरी है। हमें ऐसे उपाय अपनाने चाहिए जिससे इन लोगों को मिलने वाली फंडिंग को रोका जा सके। वो सीमा पार कहीं से भी हो सकती है, कोई भी हमारा नज़दीकी देश, म्यांमार से हो सकता है, बांग्लादेश से, नेपाल से, पाकिस्तान से, तो जहाँ कहीं भी हमारी सीमाएं लगती हैं, या चीन से भी हो सकता है, तो जहाँ भी हमारी सीमाएं लगती हैं वहाँ पर आतंकी गतिविधियों को मिलने वाली फंडिंग पर हमें ध्यान देना होगा, इसको रोकने पर। आधारभूत सुविधा और अवसंरचना का विकास, ये एक इम्पॉर्टेंट मुद्दा है, इम्पॉर्टेंट टॉपिक है इससे जुड़ा हुआ, क्योंकि ऐसे सभी क्षेत्र जैसे जम्मू कश्मीर के क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, तो उस क्षेत्र में जो भी युवा लोग हैं जो इन गतिविधियों से जुड़ते हैं, यदि वहाँ पर शिक्षा और अवसंरचना, स्वास्थ्य, इन सभी सुविधाओं को मुहैया कराया जाएगा तो जाहिर सी बात है कि ना पूरे लोग बल्कि कुछ लोग तो उसमें से निकल करके आएंगे ही जो समाज की मुख्य धारा से जुड़ने का प्रयास करेंगे। तो विकास का ना हो पाना या विकास उन तक ना पहुंच पाना एक बड़ा चैलेंज है। ऐसे लोगों को कट्टरपंथी विचारधारा या फंडिंग के जरिए अपनी तरफ लुभाना आसान होता है। तो विकास की प्रक्रिया में लोगों को शामिल करके हम इस तरह के चैलेंजेस को काफ़ी हद तक रोक सकते हैं और उन लोगों की पहचान कर सकते हैं जो वास्तविक रूप से आतंकवादी हैं, या फिर उन लोगों की पहचान कर सकते हैं जो इस तरह की गतिविधियों में किसी मजबूरी से या किसी डर भय से जुड़े हुए हैं। इसके अलावा सीमा पार आतंकवाद पर लगाम लगाया जाना भी बहुत ज़रूरी है। तो ये था इस टॉपिक को लेकर के हमारा डिस्कशन। तो हम बात करते हैं सवाल की। आज जो यहाँ पर सवाल हमने लिया है यह दरअसल यूपीएससी मेंस 2020 में जीएस पेपर 3 में पूछा ही गया है। तो चूंकि यह जो प्रश्न है हमारे इस टॉपिक से काफ़ी ज़्यादा मिलता है तो इसको एक बार देख लेते हैं। प्रभावी सीमावर्ती क्षेत्र प्रबंधन हेतु हिंसावादियों को स्थानीय समर्थन से वंचित करने के आवश्यक उपायों की विवेचना कीजिए और स्थानीय लोगों में अनुकूल धारणा प्रबंधन के तरीके भी सुझाइए। यानी ये सीमा पार आतंकवाद में स्थानीय लोगों के द्वारा दिया जाने वाला जो समर्थन है उसकी बात करता है, किस तरीके से स्थानीय समर्थन को रोका जा सकता है, इसके कुछ बिंदु आपको सुझाने थे। 2020 में पूछा गया था। चूंकि प्रीवियस ईयर्स के जो भी क्वेश्चंस हैं उनकी आप प्रैक्टिस करके ही वास्तविक जो पेपर होने वाला है उसके लिए अभ्यास कीजिए। तो ये था आज का हमारा ओवरऑल डिस्कशन। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, सेफ रहिए। शुक्रिया।